और इसे वीच बड़ी ख़बर का रुख कर लेते हैं उत्तरप्रदेश बोर्ड पर इक्षा के रिजल्ट का इंतजार अब खत्म हो चुका है रिजल्ट की घोशना इसक्त की जा चुकी है आपको बता दे कि यूपी बोर्ड का जो रिजल्ट है वो इसक्त जारी हो गया है रिजल्ट चेक कर सकते हैं कड़ी मेहनत बच्चों ने की और उसके बाद में आब आज रिजल्ट जारी किये गए हैं आपको बता दे कि दस्वी और बार्वी दोनों की ही रिजल्ट एक साथ इस बार जारी किये गया है इससे पहले अगर देखा जाए तो अलग-अलग रिजल्ट जारी किये जाते थे दस्वी और बार्वी की रिजल्ट जारी होने में दो-तिन दिन का अंतर कही ना कहीं रहता था लेकिन इस बार एक ही दिन एक ही साथ दोनों ही कक्षाओं के रिजल्ट जारी किये गए हैं, दोनों ही बोर्ट के रिजल्ट जारी कर दिये हैं और बच्चे जो है जो चात्र जिनों ने इस बार एक्जान दिये वो यूपी रिजल्ट डॉट एन इस बार जारी हुआ है बच्चों को काफी इंदिजार था क्योंकि बच्चों ने जी जान से महरत की थी दस्वी और बारवी में और अब आज उनका रिजल्ट सामने आ चुका है वहीं आपको बता दे कि दस्वी में कितने पितिशित चात्रों इस बार पास हुए है बारवी में 54.52 फीस दी चात्रों ने अपना पर्चम लहराया है तो यूपी बोर्ड का रिजल्ट जो है वो इससे तो घोशित किया जा चुका है ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे है इस बार दस्वी और बारवी दोनों की ही रिजल्ट एक साथ खोशित किये गए है जो छात रिजिनों ने दसमें बार्वी का एक्जाम इस पर दिया वो अपना रिजल्ट जो है यूपी रिजल्ट डॉट अना इसी डॉट इन पर और रिजल्ट्स डॉट यूपी एमस्पी डॉट इडू डॉट इन पर चेक कर सकते हैं यह बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहें यूपी बोर्ट का रिजल्ट जारी किया जा चुका है देखना होगा कि इस बार टॉट फाइफ चात्रु कौन है लड़कियों ने कितनी बाजी मारी है लड़कों ने कितनी बाजी मारी यह देखना होगा लेकिन लगातर आपको ब रहते हैं और वहीं अगर देखा जाए तो पार्विं पिछतर दश्वल पांस दो फीजदी चात्रों ने अपना पर्चम लह राया है तो यूपी बोर्ड के बोर्ड परिक्षा के रिजल्ट का जो इंतिजार था वो अब खातम हो चुका है यूपी बोर्ड का रिजल्ट जार किया जा चुका है दस्वी और पार्वी के परिक्षा के नतीजेस अब सामने आ चुके हैं एक साथ हाई स्कूल और इंटर्मेडियेट दोरों का रिजल्ट जारी हुआ है यूपी रिजल्ट डॉट एन और रिजल्ट डॉपी एमस्पी डॉट एडू डॉट इन पर आप अ किराद बंगी के चल्चा सका जेच हैं एमस्पी ट corpor вроде रड़ी के ब suffering